परमादर्णिये द्यक्ष जी परमादर्णिया प्रफसर ससी प्रभाजी कुलपती सांची विश्व विद्धाले बोध वार्थी अध्यान कुल सचीव पता नहीं आये हैं कि नहीं मुझे जानकारी नहीं है कुल सचीव राजीश गुपताजी शभामे उपस्तेत विद्धाजन परबुध विद्ध्वान मित्र एवन अध्यापक्गन आज का जो विशे है बहुत दर्शन की लोकोप योगिता आज ही नहीं है आज विशेश कर है प्रारंब में भी थी बुद्ध के जीवनकाल में भी थी और आज भी है और रहेगी भी दर्शन की महान बिदुसे और सुप्रतिष्ठित बिद्वान बैठी हैं बिदुसे बैठी हैं उनके सामने बोलने में कुछ भय भी लगता है लेकिन दर्शन का सामान्य अर्थ तो देखना होता है दर्शन करना होता है हम दर्शन करने मंदिर में भी जाते हैं आपका दर्शन हुआ बड़ा इविक किसी को देखकर कहते हैं लेकिन यहां उस दर्शन से जिस दर्शन से मेरी आंतरिक द्रिष्टी दिव्य द्रिष्टी याग्रित नहों जाए कम से कम हो या नहों याग्रित नहों जाए पुर्ण होने के लिए जिग्यासु नहों जाए तब तक वह द्रिष्टी नहीं है तो दर्शन का अर्थ एक द्रिष्टी है और दर्शन की दो धाराएं मैं प्राचीन काल में है बाद के विद्वानों ने कबसे यह चली मुझे यह ज्यात नहीं दो धाराएं चली आ रही है एक आस्तिक दर्शन है एक नास्तिक दर्शन है यह सब भारतिय दर्शन ही है आस्तिक दर्शन भी भारतिय हैं आस्तिक दर्शन भी भारतिय हैं और सबों ने अपनी अपनी एक द्रिश्टी दी है वह द्रिश्टी किसलिए दी है हमें सबों ने यह यत्न किया है कि मानों मात्र का कल्यान हो दुखी जनों का दुख से त्राण हो और वे सुख की अवस्था तक जाएं उन्हें मोक्ष मिले द्रिश्टी दी है एक चारवाग को छोड़ कर चारवाग तो उचिन्द वादी थे नास्तिकों में जैन बाउध और चारवाग की गणना की जाती है पर मेरी द्रिश्टी में बाउध और जैन को आप आंसिक नास्तिक कह सकते हैं पूर्ण रूप से नास्तिक नहीं चारवाग पूर्ण तो नास्तिक हैं वे उचिन्द वादी थे धेरवाद में मैं एक बुद्ध के काल में चो तिर्थंकर थे अजित केश कंबल नाम करके एक तिर्थंकर थे इन चो तिर्थंकरों ने अपना अपना एक दार्षनिक मत दिया है और सबों की केवल जीवन चरिया से ही नहीं जो आज के लोगों के कुछ संत महात्माओं की जीवन चरिया है वह इसी ही चरिया थी तो उन्हों वे भी उच्छिन्वादी थे बुद्ध के काल में थे तो मुझे कभी कभी लगता है कि यह चारवाग की परंपरा आज से नहीं यह अतिप्राजीन परंपरा है चली आ रही है द्रिष्टी से आत्मतत्व का बोध होता है द्रिष्टी से मुझे कहां जाना है द्रिष्टी मुझे एक रास्ता दिखलाती है एक मार्ग का पत्कातिक दर्षन करती है कि उस पर कैसे चलना है वह मार्ग कहां से प्रारंपर होता है मेरी द्रिष्टी में बौध दर्षन को छोड़ कर अन्य कोई दर्षन सीधी रास्ता सीधा मार्ग नहीं दिखलाता है बौध दर्षन ही मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि एक ऐसा मार्ग का प्रग्यापन करता है जो सामान्य जन्वी समझ सके बुद्ध ने कालाम सुत्य में जिसे हम केसी सुत्य भी कहते हैं अस्पस्ट सब्दों में कहा है कि किसी भी बात को इसलिए स्विकार नहीं कर लेनी चाहिए कि यह मेरे यह बात मेरे कुल परंपरा में बहुत दिनों से आ रही है किसी भी बात को इसलिए नहीं स्विकार कर लेना चाहिए यह सास्त्रगत बात है सास्त्रों में है या मैं बुद्ध हो तो किसी भी बात को इसलिए स्विकार नहीं कर लेनी चाहिए कि कोई महापूरस भोल रहा है स्वर्णकार जैसे सोने की परिक्षा करता है तपाकर वैसे ही आप उन बातों को की परिक्षा कर ले और जबी आपको सही वह बात जस्ती हो तो आप उसको स्विखार कीजिए मेरा कोई आग्रह नहीं है कि मैं जो कहता हूं वह सही कहता हूं मैंने जो देखा है मैंने जो अनुहाव किया है मैंने जो ज्ञान की प्राप्ति की है वह आपके सामने रख रहा हूं तो यह तो यह जो दर्शन है मैं नहीं समझता हूँ कि भारतिय दर्शनों में और कोई कहा होगा इस तरह की बात एलान करके कि मेरी बात तुम किसी भी बात को यह इसलिए स्विकार नहीं करनी चाहिए कि कोई महापुरुस बोल रहा है या सास्तरगत कोई बात हो मैं नहीं जानता हूँ कि और किसी दर्शन के अस्थाप को ने प्रतिपाद को ने यह बात कही है कि नहीं कही पर गुद्ध की बात तुमुझे मालूम है अब वह भी कहिए कि सास्तर की बात है तो आप क्यों मानते हैं सास्तर की बात बुद्ध ने 45 बरसों तक धर्म देशना की है इसके बाद उनके सामने भी एक ही प्रस्ण यही था जो सामानने सभी दर्शनों के सामने है ज्यान प्राप्ति के उपरांद ज्यान प्राप्ति के कर्म में ही उन्होंने देखा दुख से संतप्त लोगों को प्रस्ण में लोके परिफंद मानन पजंग दुख से संतप्त तड़ती हुई जनता को देखा लोगों को देखा तो दुख से महा करुणा इससे उनके अंदर एक महा करुणा जगी और धर्म देशना करने का उन्होंने निश्चे किया सास्त्र में तो है कि सहमपति बर्मभा ने आकर के आग्रह किया यह तो दर्शन की बात हुई सामाने रूप से अब उन्होंने कहा कि यह लोक जो है लोकूप योगिता बहुत दर्शन में उनकी सारी देशनाएं जो 45 बर्सों तक जहां कहीं भी उन्होंने देशना दी दो ही बिंदूओं को खिंद्र में रखकर चलती है यह दुख है की अवस्था है यह सुख की अवस्था है अर्थात निर्वान की अवस्था है A state of eternal bliss and that is the state of suffering How one can be taken from the state of suffering to the state of eternal bliss तो दुख एवंग सुख यही उनके पूरे 45 बर्सों में जो कुछ जहां कहीं भी दिया विभिन ने परियायों से दिया इन ही दो बिंदूओं को कंद्र में लेकर वो चलते हैं तो उनके सामने ये दो बिंदू रहते थे अब लोकोप योगिता की बात जो है तो उन्हेंने कहा कि लोक क्या है तो लुज्यती पलुज्यती ती लोको यहाँ जो लुजन परिवर्तन सिलता है जो हम देख रहे हैं यही तो लोक है इसको संसार भी कहते हैं तो संसार में उन्हेंने कहा कि यह संसार जिसका संसरन होता है जहां संसरन होता है तो कहा कि खंधा नंच पटिपाटी धातु आयत नानच अब्बूज हिंदंग बत्माना संसारोती पबुच्चती ती अर्थाथ जहां पंच असकंध आयतन धातु वोका पुनःभवन होता है और वहीं नस्थ होता है अर्थाथ जहां हम जर्म लेते हैं वहीं हम मरते भी मिर्तु को भी प्राप्त करते हैं तो जहां पर ये पंच असकंध आयतन पांच असकंध दो देखिए यहां पर भुद्ध ने मानों कौन है आखिर दुख से जो संतप्ट ब्यक्ति है वह ब्यक्ति कौन है और दुखी क्यों है तो उन्हों ने यह देखा कि जो ब्यक्ति है वह कुछ नहीं है बुद्ध बड़े सफल अध्यापक थे अपने सुरोता अगण जहां कहीं जाते थे उनके मनों दसा उनकी मनों दसा का अध्याइन कर लेते थे और उन्हीं की भासा में उन्हीं के वो धगम्य सब्दों में वे अपना उपदेश देते थे तो उन्होंने कहा कि यह मानों कौन है उन्हों के सामने एक प्रस्न था बुद्ध के समय से तो यह वेदान दर्शनों का न जो उपनिसद्ध भी थे तो यह आत्म तत्व का जगड़ा अनित्य का जगड़ा तो उसी समय से चल रहा था बुद्ध के काल में आकर और बढ़ता ही गया तो बुद्ध भी हिंदू के रूप में ही पैदा हुए थे तो ये आत्मतत्व की खोज में उन्होंने लोगों को समझाने के लिए कि इस संसार में कोई भी वस्तु नित्य नहीं है अस्थाई नहीं है और आत्मा नामक उन्होंने देखिए लोग कहते हैं कि बुद्ध अनात्मबादी थे उन्होंने कहीं भी अपने अपनी देशना में यह नहीं कहा है कि आत्मा नामक कोई चीज नहीं है या है इभी नहीं कहा है बच्छ गोत ब्रामभन ने एक बार पूछा बुद्ध से कि अच्छा आप यह बताएं कि आत्मा है या नहीं है आनन्द तो उनके साथ रहते थे तो है पर भी चुप लगा गए नहीं है इस पर भी चुप लगा गए तो आनन्द ने उनसे पूछा कि आपने उस ब्राम्बन को जवाब क्यों नहीं दिया तो बुद्धका कहना था कि ज़दी मैं कह देता हूं कि आत्मा नहीं है तो जो आत्मबादी हैं उनको बहुत कस्ट होता है और जो मैं कह देता हूं कि आत्मा है तो जो कर्म निस्ट है उनके मन में दुहंद चलने लगता वो कर्म ही नहीं करते कि जब आत्मा की सुद्धी में ही लग जाते अपना कर्म नहीं करते हैं इसलिए मैंने नहीं कुछ कहा कि आनंद संतुष्ट नहीं हुए कि मैं आपकी बात से सहमत नहीं हुए तो बुद्ध ने कहा ब्यक्ति की अधारना मनुस्य की अधारना के कर्म मनुस्य क्या है तो पहले कहा कि नाम रूप का संगात है तो नाम माइंड एंड मेंटल फैक्टर्स चित एंड चैजशिक टेकनिकल सब्द है और रूप ये दोनों चित एंड चैजशिक नाम हो गए और रूप जो 28 बौद दर्शन में 121 प्रकार के चित हैं और 52 से लेकर 64 प्रकार के चैजशिक हैं मेंटल फैक्टर्स है और 121 प्रकार के चित हैं तो ये फरंपराज चली उन्हों ने कहा कि फिर इस को देखा कि सामाने जन्द की नाम रूप सामाने जन्द समझ नहीं सकते हैं तो इसका विस्तार उन्होंने पंच असकंदों के रूप में कहा कर दिया रूप असकंद बेदना असकंद संग्या असकंद संसकार असकंद और विज्ञान असकंद कर दिया तो रूप असकंद में 28 प्रकार के रूप होते हैं चार महाभूत हैं पिर्थवी जल अगनिवायू और 24 इनसे उत्पन्य रूप है सामान निभासा में हम कह सकते हैं कि जो भूत भौतिक पतार्थ हैं यही रूप है हमारे सरीर में जो नख त्वचा पांस केस लोम इत्यादी हैं यही सब रूप है तो इस प्रकार चित्थ चैजशिक और रूप इसी नाम रूप का पंच असकंदों का पांच असकंदों का इसी तरह पेदना अनुबहों को कहते हैं अनुभवन लख खड़ा वेदना यह भी तीन चाद तीन प्रकार की होती है मैं बहुत कहाराई में नहीं जाऊंगा नहीं तो बहुत से बाते जुट जाएंगी तो इस तरह से पंच असकंधों का समूह मात्र है फिर कहागी नहीं अब यहां भी लोग असकंध नहीं समझेंगे तो अब इसको और बाइफरकेट बढ़ा करके कहा दिया कि बारह आयतनों का समूह है चक्छू आयतन रूप आयतन छोत आयतन घान आयतन जिवव आयतन काय आयतन बन आयतन सब्द आयतन गंध आयतन तो ऐसे करके उन्होंने बारह कर दिया तो दो से बारह फिर बारह से उन्होंने अठारह कर दिया अठारह धातूं में इसका विस्तार कर दिया माने ब्यक्ति की स्वरूप को आंतरिक स्वरूप को और वाहिय स्वरूप को दरसाने के लिए लोगों को यह दिखाने के लिए कि कोई ब्यक्ति के अंदर कोई नित्य चीज नहीं है नित्य पदार्थ नहीं है जो जिसके लिए हमारे अंदर जिसके कारण अहंकार ममकार की भा बावना जागरित होती है और वही दुख का कारण बनती है हम कहते हैं कि मेरा सरीर है मेरी पत्नी है मेरा लड़का है मेरा पोता है यह नित्य नहीं है न हम नित्य है न कोछ भी नित्य है यह नित्य परिवर्तन सील है परिवर्तन सील ताकि एक धारा परवाह चल रही है उसमें जब तक वह धारा ले नहीं जा रही है तब तक है और जब ले Même चले जाये अनत्य परियायसुत है जिसमें कह दिया खोल खोल करके बता दिया कि यही मनुष्य का आंतरिक रूप है जिसमें कहीं भी नित्यत्व का दर्शन नहीं होता है 12 आयतनों में भी दिखा दिया 18 धातों में भी दिखा दिया वही बेक्ती है जो इनका संखात है उसके अंदर कोई आत्मा नावक चीज नहीं है यह दुख से मुक्ति दिलाने के लिए आत्मद्रिष्टी अहंकार प्रद अहंकार द्रिष्टी को समाप्त करने के लिए नस्ट करने के लिए कि ऐसा उन्होंने ऐसा हुझे करना पड़ा क्योंकि दधग का कारण देखा कि एटेश्मेंट होता है राग होता है तो यह क्यों बड़ता है हम समझते हैं कि हम नित्य हैं नाती, पोता, परनाती, छरनाती सब देख लेए एक मंजिल से दो मंजिल, दस मंजिल बना ले एक गाड़ी से दस गाड़ी हो जाए तो यह तुब यही लोक है अप्योगिता यह जो अप्योगिता है यह तो देखिये इसकी उपयोगिता किसको करते हैं बच्पन वी स्कूल में हम लोगों को सोशल साइंस में सीविक्स में एक चैप्टर था उपयोगिता उसमें यह था कि वह वस्तू जिसमें मनुसे की आओ सकताओं को पूर्ति करने की छमता हूँ तो वही उपयोगिता है उसी को उपयोगिता करते हैं तो यह लोगों पयोगिता जो होती है बहुत दर्शन की है यह एक द्रिष्टी प्रदान करती है मनुस्य को अंदर खोल करके उसके सरीर को दर्शागर दुख के प्रहाण है तू और दुख का कारण को को दर्शाते हुए वह चलती है जिससे की लोग यहां भी सुखी रहें इद्धनंदती पेच्चनंदती कत्पयो उभयत्थनंदती पुन्य करते हुए यहां भी आनंद पुर्वक रहें और वहां भी रहें तो इस तरह से यही लोकुप योगिता है उनकी वस्तुतों बहुत दर्शन का प्रारंभ कब हुआ वैसाख पुर्णिमा के धीन है जब बुधने अपनी जिस रात्री को उनको ग्यान की प्राप्ति हुई थी उसी रात्री के चतुर्थ याम में बुधने प्रतित्य समुद्पाद का अनुलोम और प्रतिलोम सीधे और उल्टा मनन किया था कथंग भवचक्कंपवत्यती कथंग निरुज्जती थी भवचक्र ये जो है कैसे प्रवाहित होता है कैसे प्रवर्तित होता है और कैसे निर्द होता है इसके कारणों को उन्होंने रात्री के उसी पूर्णिमा के रात्री के चतुर्थ याम में उन्होंने इसका मनन किया था और उन्होंने देखा जिससे सिधान्त को हम कहते हैं प्रतित्य समुत्पाद कार्ज कारण बाद थियरी ओफ कॉजेशन लॉफ डिपेंडन्ट ओरिजिनेशन यही कारज कारण बाद है कारज कारण बाद तो अस्पस्ट है कोई भी कारज हम बिना कारण का नहीं करते हैं आप यहां आएं हैं आप विद्या प्रेमी हैं आपके अंदर सुनने की एक अभिलासा है तो आप यह सोचे होंगे कि आज एक आसी के पंडित आ रहे हैं जहाला कि मैं वैसा विद्वान नहीं हूँ जैसी परसंसा यहां के एक प्राध्धापक ने की वैसी परसंसा मेरी वैसा व्यक्ति मैं नहीं हूँ सामान ने हूँ पढ़ता लिखता हूँ अपना सोतकाज करता हूँ करवाता हूँ विद्यार्थियों को सिक्षा देता हूँ कि भाई सही रंग से अपना अध्यायन अध्यापन करो सही विद्या सिखाता हूँ मेरे कूल परंपरा में अध्याइन अध्यापन का काल आज नहीं मेरे दादा जी बाबा जी के पहले से चला था और वो भी ट्रेडिशनल संस्कित के यही पढ़ाए लिखाई चली करीब 1890 के कब में मैं सुनता हूँ पिताजी कहते थे कि हमारे पिताजी कहते थे बाबा कहते थे कि वे उस समय जोतिसा चार्ज थे और बाबा को कहते थे अपने पिताजी को कि वो पटना इंवर्सिटी में थे संस्कित के प्रफिसर व्याकरना चार्ज थे तो मैं उसी परंपरा का हूँ और वो जो अध्याइन अध्यापन की प्रणाली है वो अधिकाल से मेरे फुल में प्रवाहित हो रही है उनकी मासरस्वती की बड़ी किर्पा है तो दर्शन का प्रारंभ उसी प्रणिवा की रात्री से ही हुआ है और वह प्रतित्य समुद्पाद उस प्रतित्य समुद्पाद में बारह अंग है कौन कौन से तो कहता है अविज्या पच्या संखारा अविद्या है संसकार है विज्ञान है अविज्या पच्या संखारा संखार पच्या वियान वियान पच्या नाम रूपन रूपन यही नाम रूपन जो हमने कहा है विज्ञान से नाम रूपन नाम रूपन नाम रूपन जो है जो आयतन चक्छू सोता घरान ये वामन ये होता है तो फस पच्चेया बेदना उसके बाद क्या होता है अविज्जा पच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् चाहे अक्सपर्स हो चाहे शरीर से असपर्स हो तो बेदना होगी बेदना पच्चया तन्हा तब हमारे अंदर त्रिष्णा की भावना जगेगी और वह त्रिष्णा की भावना करम सह तन्हा पच्चया उपादानंग और उसी से उपादान बलवती त्रिष्णा हो जाएगी बल्वति एक्छा हो जाएगी और तन्हा पच्या उपादान पच्या भाव तो परंपरा शुरू हो जाएगी जन्म लेना मरना ये सब शुरू हो जाएगा द्याधी रोग सब तो भाव पच्या जाती जरा मरन तो ये अभिद्या मूल कारण है अब आप पूछ सकते हैं कि अभिद्या आती कहां से आज मैं जन्म लिया तो अभिद्या आई कहां से नहीं आप अभिद्या लेकर ही पैदा हुए हैं कैसे वह केवल संपर्क में आने से बीज रूप में पड़ी है संपर्क में आने से वह बीज वपन होने लगता है जमने लगता है उगने लगता है त तो वो जो विज्जा है हमारे अंदर एक अनुसय धर्म है हमारे बहुत दर्शन में अनुसय कहते हैं latent factors वो कैशे आते हैं भई तो वो क्या है हम जो कार्य करते हैं अच्छे बुरे किशी भी कोई भी कार्ज करते हैं सब का फल होता है ऐसा नौ सोचें कि फल नहीं होता है तो सब कर्म हमा अपने समय पर फल देता ही है उसी फल को हम अभिद्यात्व अज्ञान है तो उसी फल को हम क्या कहते हैं उसी फल को संसकार कहते हैं तो जो हमारे इस जीवन के कर्मफल हैं उसका से जो संसकार बना वही संसकार लेकर के हम जन मिलेंगे और जब तक वह संसकार रहेगा देखिए यहां दर्शन की गुड़ तत्व जो है जब तक वह संसकार रहेगा मुझे मुक्टी मुख नहीं मिलेगी मोक्ष नहीं मिलेगा निर्वान नहीं मिलेगा संसकार रहेगा अर्थात फल रहेगा तब तक तो उसका अच्छे बुरे फल का भोग भोगना ही पड़ेगा तो यही संसकार जो है न वहीं लेकर और इसी से अंसर होता है जो लेटन्ट फैक्टर जब आदमी जन्म ले लेता है वेक्ति जन्म लेता है तो उसके अंदर यह लेटन्ट फैक्टर रहते हैं अब अविद्या ज्ञान को कहते हैं जिसको कि क्या सत्य है क्या असत्य है क्या दुख है क्या सुख है दुख का कारण क्या है यह सब पता नहीं है तो संसकार वही है विज्ञान यहां प्रतिसंधी विज्ञान है प्रतिसंधी विज्ञान से है अविद्या हो गई संसकार का जन्म हो गया कारच कारण वाद में अब प्रतिसंधी विज्ञान जब जन्म होगा उस फल के स्वरूप तक कूल, अस्थान, माता, पीता, सब उसके तैह हैं, उसके कर्म फल के अनुसार किस कूल में पैदा होगा, कहां पैदा होगा, किस प्रकार का कूल होगा, ये सब उसमें बना रहता है, निर्धारित रहता है तो मा की गर्व में जो प्रवेश होता है, जिस विज्ञान का उसे प्रतिसंधी विज्ञान, वो जोडता है, प्रतिसंधी विज्ञान, और फिर उसका कर्मसः, उसमें प्रोडता आती है और नौमास नौमास और तो इसी के अंदर वो आङोकान सारे आयतन जो है न वो है न वगरा जो नामरूप हो गया तो ये विज्ञान पत्चेया संकार प्च्या बियाद प्च्या नामरूपं तो जब यह वड़ी नामरूप माइंड एंड क्र मेंटल फैक्टर्स और मैटर ये सब प्षरमेशन हो गया तो ये आयतन भी हो गए नामरूप पच्च्च्च्च्या नामरूप पच्च्च्च्या ना transmit Dart जबायतन हो गए तो असपर्स होने लगा चक्छु से असपर्स किसी रूप का होता है सब्द से असपर्स हमारे कान का होता है गंद से नाक का होता है जिवा से रस का होता है, असपर्ष से बड़ी का होता है और धर्म से मन का होता है तो इस तरह से सारी इंद्रियों का असपर्ष सुरू हो जाता है और फिर वेदना होने लगती है फिर त्रिष्णा जगती है फिर उपादान बलवती एक्छा जो त्रिष्णा है हमारे हाँ पुधिजम में 108 प्रकार की बतलाई गई है 108 प्रकार की त्रिष्णा होती है तो इस तरह से उसका भी एक परवाह चलता है और धीरे धीरे वह बलवती होती जाती है आज क्या देखते हैं यह मैट्रिलिस्टिक जूग है भौतिक बादी बवस्था है उनके इस भौतिक बादी बवस्था में हमारी आमदनी तो सिमीत है और सक्ताइं अनंत हो गई है मार्केट में विभिन परकार की सुक्स्तुविदाओं की चीजें उपलब्द हो गई है हम खरीद नहीं सकते हैं तो परिवारिक प्रेसर में आपको धन का उपार्जन करना पड़ता है परिवार के अन्य लोग नहीं जानते हैं कि आप कहां से लाते हैं उन्हें धन चाहिए वे सुक्स्तुविदा चाहिए पहले ब्लाक एंड वाइट टीवी पर हम लोग देखते थे अब रंगेन टीवी पर देखते हैं अब देखते हैं कि दिवाल की टीवी आ गई चलिए कहां रहेंगे खरीदिये तो क्या करेंगे वही उपादान तृष्णा जाल है भल्वती जा जाए जिसके पास साधन है तो खरिद लेगा जिसके पास नहीं है वह क्या करेगा चोरी करेगा अब श्रस्ट अचार में करेगा घूस लेगा यही करेगा न और कहां से लाएगा तर्खाह से तो मैं नहीं सोचता हूँ कि यह आरी चीजों की पुर्ती हो सकती है आज तो मैं देखता हूँ कि किसी के पास मारूती 800 है ओ एक साल के बाद कोई स्रिफ्ट डिजायर ले लिया ओ के लिये लिया आई टेल ले लिया फिर देखता हूँ कि इनो हुआ पचलने लगा पूंडा और हुंडाई की गारी खरिदने लगा अब पहले की जमाने में मैं देखता हूँ प्रफसर सिधेस्वर भटाचारिया को हमने देखा था मैं भेलू पूरा थाना के पास रहते थे साइकिल से आते थे संस्क्रिट विवाद जो संस्क्रिट के विद्वान अक्सफोर्ड में प्रफसर आचुके साइकिल से कम से कम दो तिन किलोमीटर पड़ेगा कासी हिंदु विष्व बिताले जहां रहते थे वहां से साइकिल से आते थे साइकिल में पंप सुलेशन रवर यह सब रहते थे कि रेज पंचोर हो जाए कहां बनाएंगे सोईंट खोले के बनाएंगे तो इस तरह से विद्वानों की सोच होती है, होनी चाहिए और होती भी है कुछ विद्वानों की, सब की नए, कुछ की रूपी है, सब विद्वान तो बरतमान इस बहुती बादिक बवस्ता में अधिकांस विद्वान चल रहे हैं, तो इस तरह से विद्वान चलता है, यह बलवती एक्षा होती है, तो ऐसे एक्षाओं का परवाह होता है, फिर देखिए, बुद्ध ने क्या किया? बुद्ध ने कहा कि यह प्रतित्य समुद्पात लोगों के समझ के बाहर है, यह कैसे समझ में बात आएगी? तो उन्होंने कहा कि भाई, जब संबोधन करने लगे, तो उन्होंने कहा कि देखो भाई, ओ भिखवे, देशे मी धंबंग, आदि कल्यानंग, मज्जे कल्यानंग, परियोसान कल्यानंग। मैं आदि में जो प्रारंब में, मद्ध में और अंत में, जो कल्यान कारक धर्म हैं, उनकी मैं देशना कर रहा हूँ, तुम्हारे लिए, और तुम एकागरचित्थ होकर सुनो, और उस पर मनन करो, और उसको आचरण में लाओ, तो देखा कि ये प्रतित्य समुत्पात सामान जन के समझ की बाद बाहर है, आज भी बहुत लोग पुछते हैं, कि पढ़े लिखे लोग भी पुछते हैं, जद्ध्यपी की इसका बीज रूप में मैडम अधिक जानती हैं, सांख्य में भी मिलता है कुछ, तो हमारे हाँ है, सब चीजे हैं, बुद्ध भी आत्मतत्व के बारे में प्रारंब में एक अस्थुल से सुक्षम और सुक्षमत्तम की ओर गया है, और बुद्ध ने तो नका रहे दिया, नित्यत्व को नका रहा है, आत्मतत्व को नहीं, नित्यत्व को नका रहा है, तो उस ही प्रतित्य समूत्पात का उन्होंने भिस्तार किया तो चार आरसत्य के रूप में किया पंचबर गिए भिख्चु जब वो तपस्या में और वेला में निरण्जना नदी के तट पर थे उन्होंने अनुवव किया अपनी तपस्या के क्रम में साधना करके अन्ड छोड़कर जल छोड़कर कथोर से कथोर तपस्या करके उन्होंने देख लिया गिर जाते थे उनके 32 पहपुरुस के जो लक्षन सरीर पर थे वे सारे लक्षन लुप्त हो गए थे चेहरे काले पढ़ने लगे थे रास्ते में वो बेहोस हो जाते थे उस समय वही पंच बर्गिये भिक्षू जो थे कॉंडिन ने बप भद बगिये अस्च जी यह जो पांच बर्गिये भिक्षू थे इन्होंने उनकी सेवा की थी तब इन्होंने देखा सोचा कि यह सरीर को आत्म पीडा देने से कुछ प्राप्त होने वाला नहीं है यह गलब चीज है इसलिए इसका परित्याग करना चाहिए और इसे छोड़ कर तब उन्होंने उस पीडिक्स के नीचे तपस्या शुरू करती है और सामान्य विक्षाटन द्वारा भोजन कर लेते हुए और उसी साधना से जो सामान्य साधना थी उसी साधना से उन्हें ज्ञान लाब हुआ ज्ञान की प्राप्ति हुई संब्यक्संबुद्ध काला है तो उन्होंने जो कुछ किया है न यह अपने उन्होंने अनुवहों में अपने जीवन में करके और उसका प्रियोग करके उन्होंने हमें सिक्षा दी है उन्होंने जो अपना उप्रिश दिया है तो प्रतित्य समुद्पात का विस्तार उन्ह कि दुख तो है व्यक्ति दुखी भी है पसा में लोके परिफंद मानग पजन दुख से तड़ती हुई जनता को देख रहा हूं तो ये दुख भी है सर्भम दुखम हम लोग कहते भी है इभी कहते हैं कि सर्भम छड़ी कम तो दुख भी है तो कारण भूत होना है क्या कारण है अब जदि कारण है तो उसका निरोध हमी संभव और और सब करकिंदि संभवत है इसका उपआय То होगा हि कुछ साधन भी होगा तो उन्होंने एक मार्ग का प्रज्यापन कर दिया कहा कि मध्यम्मार्ग दो अत्यों का परित्याक कर दिया इस पर मैं बाद में आऊंगा चलिए तो दुख पर देखा कि यह दुख कैसा दुख देखिए कितना आज के परिवेश में उपयोगी है कैसा दुख तो दुख करें नखमती ती दुख जो कठिनाई से तकलीफ से सहन किया जाए वही दुख है और क्या कहा बुद्ध बड़ेज कि मने ज्या में कहूं दिविद्रिश्टी उनमें थी वह बहुत प्रयोगी प्रैक्टिकल दर्शन ने इसे लिए एक तरफ परियत्ति पटिपत्ति और पटिवेट सिद्धान्त उसका प्रियोग और उसका ज्यान उस्से जो ग्यान दिले है ऐसा दर्शन है तो यह दुख जो है कह दिया कि जाति पिदुखः जरापी दुखः व्यादि पिदुखः मरनंग पिदुखः शंप्यग्द्धधि योगोद्धू और शंपयोगोद्धू यंपीचंतं न लवदी पिदुखः अब अरे जनम लेना तो दुखी है जब जनम लेंगे तभी सारे दुखाएंगे गुड़ापा होगी बिमारी होगी सब दुखाएंगे लिकिन कई दिया की यंग पिछं तों ना लभ़ती पिदुखं कितना पर वारी कहा उठोने कहा कि संप्यगस्त व्योगो दुखो देखते हैं मेरा लड़का अगर बाहर जाने लगा भी देश तो बड़ी दुखी होते हैं अब अप्यस्त संपयोगो दुखो जो आप प्रिये सत्रू कोई मिलता है तो दुखी होते हैं होते ही यह भी दुख है कि कहां से कहां मिल गया भाई जिद दिन भर का समय मेरा खराव हो गया कहते हैं तो इस प्रकार और इस भौतिक बादी ववस्ता में कहा यंग कितना उप्योगी है कि यंग पिछन तंग ना लभती भी दुखंग जो चाहते हैं उसकी प्राप्ति नहीं हो यह तो सबसे बड़ा दुख है आज की बेवस्ता में तो दुख है अंत में कौद्या की संखिते में पंच उपादान खंदा यह सरीर ही दुख में है दुख है तो कहा कि इसका कारण क्या है इसका कारण एक ही है वही जो त्रिष्णा चलती है बलवती होते हुए वही त्रिष्णा जब बलवती त्रिष्णा हो जाती है तो बलवती एक्षा हो जाती है तो वह उपना कर्म कुकर्म कुसल अकुसल सब कर्म कराने लगती है उसका फल भुगतना पड़ता है तो इस तरह से यह क्रम चलता है तो त्रिष्णा कारण है कि देखिए प्रतित्य समुद्पाद को यहां प्रतित्य समुद्पाद जो कहा अनुलोम से तो यह त्रिष्णा जदी कारण है तो इस त्रिष्णा का नास भी हो सकता है इसका निरोध हो संभव है कैसे तो इसका उपाय है अस्त्रांगिक मार्ग जिसको कि मध्यम मार्ग कहते हैं मध्यम मार्ग इसी अस्त्रांगिक मार्ग को बुद्ध ने कहा है मध्यम मार्ग इसलिए कहें कि दो अंतों का परित्याग कर दो अंत अत्यकिल मथानु जोगो अत्यंत आत्म पीड़न देना अपने आपको कस्त देना और दुसरा पहला है कामे सुकाम सुखल लिकान योगो इंद्रिये जनित सुख की एक्छा में अत्यधिक लिप्त रहना तो ये पहला और आत्म पीड़न दुसरा इन दोनों का परित्याग करके बीच का जो मार गए वही मध्यम मार हैं और उसमे आठ जो कडियां है एसलिए आर्जसत आंगे मार्ग मार철 बीकरते हैं सम्मा देठे संध्रिस्टी समा enterprise सम्मा संकप्नो सम्मा वाचा सम्मा कमंतो सम्मा आजीव सम्मा वैयामो सम्मा सतिषमा समाधिए सम्यक द्रिष्टी और सम्यक संकल्प ये क्या हैै कि सा शम्यक द्रिष्टी और सम्यक संकल्प करैं संग्रिश्टी जो है ऐसे श्रें हम दार्सरीग उन्बहा सामें लेकिन यहां द्रिष्टी के द्योतक हैं कैसे द्रिष्टी के इस अर्थ में द्योतक हैं कि इनसे यह पता चलता है कि क्या करणिये है क्या अकरणिये है तो और सम्यक संकल्प मिथ्या द्रिष्टियों का परित्याग बुद्धने के जीवन काल में 62 परकार की मिथ्या द्रिष्टियां पर चली थी जो हमारे यहां ब्रह्मजाल सुत्य में मुझाल दर्साई गए 62 परकार के मिथ्या द्रिष्टियां कि तो उन में मिथ्या द्रिष्टि से वीरत रहना कि सम्यक्ड्रिष्टि वहीं सम्यक्डष्टि कुछ पुरवांत कल्पित हैं मिथ्या द्रिष्टियों में और कुछ अपरांत कल्पी थे अठारा और चाववालिस का भेद है तो इस धंग से उन द्रिष्टियों से वह द्रिष्टी क्या है सवस्वतों लोकों अन्तवा लोकों अनंदवा लोकों लोक वह द्रिष्टियों से अलग रहना ही सम्यक्ष्टि हैं और सम्यक संकल्प क्या है वो भी तीन प्रकार का है देखिए नेखम संकल्प तो ये तो सबों के लिए नहीं है मुझे लगता है विच्छों के लिए चाहे और जो बहुत जिसमें बैरागे आ गया है उनके लिए है कि नेखम में संकल्प कहते हैं घर त्याग ग्रिह त्याग का संकल्प ने श्क्रमण का जानकल्प और विखिंसा संकल्प और विहिंसा संकल्प जो होता है हिंसा नहीं करने का संकल्प मनें प्राण हत्या जीव हत्या यह नहीं करने का जो संकल्प होगा वही विहिंसा संकल्प हिंसा से विरत रहना और व्यापाद संकल्प और व्यापाद का अर्थ होता है परविनास चिन्ता अर्थार यह क्या परविनास चिन्ता हम देखते हैं न कि उसने मुझे आज से दो साल पहले बड़ा कस्ट दिया है आज मिल गया है इसको कस्ट पहुँचाओ या मेरे भाई को बड़ा कस्त दिया है मेरे संबंधियों को कस्त दिया है यह बात यह सूच कर और देगा आगे भी दे सकता है यह बात सूच कर उसके नुक्सान पहुंचाने की चिंता उसकी हाने पहुंचाने के चिंता यही ब्याबाद है तो नेकंम संकल्प उससे अलग रहना और्व ब्याबाद यह बात के दो जो दो हैं सामने जिवों के लिए सामने प्राणियों के लिए अब है सम्मादिठी सम्मासंकप्पो सम्मावाचा सम्यक्वचन होता है कि मिथ्या वचन से अलग रहता है अर्थात किसे मुझ चार प्रकार की मिथ्या वचन होते हैं मुशावादा वेरमणी जूट बोलने सहसत्य भासन से पिशुना वाचा वेरमणी चुगली करने से अपना विश्वास जमाने के लिए उसकी निंदा करो पिशुना वाचा वेरमणी और क्या भाई आ तो फरसा वाचा वेरमणी कठोर वचन इससे भी अलग रहा हूँ और क्या तो संफ़ पलापा वेरवड़ी अनर्गल गप लगाने से आजकल प्राया होता है लोग देखते हैं और नहीं तो कुछ नहीं तो पान की दुकान पर तो गप होई जाएगा दस लोग मिली जाएगे बनारस में प्रहाम बात है पान तो यह अनर्गल गप लगाने से तो यह जो बाते हैं इतने प्रकार की जो बाते हैं ऐसे बचन से बीरत रहना अर्थात मित्या बचन से बीरत रहना ही सम्यत सम्मा वाज़ा है सम्मा कमन तो सम्यत जो कर्म है जो मित्या कर्म है उससे अलग रहन अब जो अकुसल कर्म है उससे अलग राना जो अभी उस अध्यापक ने प्रिदर्शी डॉक्टर प्रिदर्शी जो हैं उन्होंने जो कहा ना कि सब पापस सा करणन कुसला सव उपसंपदा सवचित परियोद अपनंगेतं बुद्धान सास्वा तो जो अकुसल कर्म है अकुसल कर्म को मत करें कुसल को कीजिए और चित्त की मन की सुध्धि कीजिए तो इसलिए इस प्रकार से यह कर्म चलता है तो सम्मा कमंतोस अब देखिए बुद्ध जानते थे कि जीविका सरीर जब तक सही नहीं रहेगी तब तक हम कोई कार्ज नहीं कर सकते हैं तो जीविका के लिए कहा कि सम्मा आजीवो सम्म्यक आजीविका होने चाहिए सम्म्यक आजीविका का मतलब कि ये नहीं कि चोरे करके घूस लेकर भरस्ट अचार में लिप्त होकर या उन्होंने कहा मांस का ब्यापार बरजित कर दिया सस्त्र का ब्यापार बरजित कर दिया सूरा आदी का ब्यापार बरजित कर दिया इस तरह से उन्होंने या उस समय ठगने की प्रकिरिया जो थी डंडी से कोहना लपना डंडी से जुका करके डंडी से ठकने वाले ब्यापारी जो होते हैं इन सबों का उन्हों ने उसमें बड़ी अच्छी गणना है इस से को कहा कि इस से अपनी जीविका उपार्जा नहीं करने चाहिए तो सम्मा आजीवो मिथ्या आजीव का उसे भीरत रहकर अब सम्में आजीविका के द्वारा अपना जीवन जापन करना यहीं सम्में करना कितने थे सही तो ऐसा करने के लिए मुझे क्या करना होगा उसके लिए तो यत्न करना होगा तो सम्मावायामो, सम्मावायामो, सम्म्यक यत्न, किसलिए यत्न, तो उन्होंने कहा कि जो अकुसल धर्म उत्पन हो चुके हैं, वे नस्ट हो जाएं, जो अकुसल धर्म, पाप मय धर्म उत्पन हो जाएं, हो गये हैं, वे नस्ट हो जाएं, इसके लिए यत्न, उत्पन आनंग, अकुसल धम्मानंग, पहानायवायामो, तो उसके लिए यत्न, और जो अकुसल धर्म उत्पन नहीं हुए हैं, वे उत्पन ना हुएं, इसके लिए यतने, जो कुसल धर्म उत्पन हो गये हैं, उनके अभिबर्धन के लिए यतने, जो कुसल धर्म उत्पन नहीं हुए हैं, वे उत्पन हो, अर्थात उनका संपादन हो, इसके लिए यतने, तो यह वायाम दो है वाया सम्मा वायामो जो है यह इस अर्थ में यह इसा नहीं है कि केवल इसी लिए यह अर्थ में हमारा अध्यात्मिक देखिए बहुत दर्शन यह बहुत उसके बाद मैं बताऊंगा आपको इसके बाद आपको सम्मा सती सम्मा वायामो सम्मा सती सम्मा सती मैंने सतत जागरुकता इस मिर्थिमार हमेशा जागरुक रहे हैं हम देख रहे हैं तो हम देख रहे हैं कि क्या आद देख रहे हैं काम कर रहे हैं तो जो काम कर रहे हैं उस पर कॉंसर्टेशनों के क्या कर रहे ह यह नहीं कि लिख रहे हैं दिमाग वहां है क्लास में बैठे हैं मैं प्राय अभिदार्थों से कहता हूं जब पूछ देता हूं बीच में से नहीं पता दें उन कहां थे सरीर से यहां थे दिमाग से कहीं ओर थे तो ये सतत जागरुकता आवस्यक है उसके बाद सम्मा सती तो ये सम्मक समाधी समाधी है एकागरता किसकी एकागरता तो चित की एकागरता भाई चित की एकागरता तो एक चोर भी सेंद मारता है तो एकागर चित होकर ही सेंद काटता है घर में तो किसकी एक अगरता तो कुसल चीतस से एक अगरता जो अच्छा चित है जो कुसल मूलों से सम्प्रियुक्त है जो कुसल अकुसल की जो अधारणा है मैं बता दूंगा यहां कि कुसल चित किसको कहते हैं कुसल चित्थे किस को कहते है सामान ने बोल चाल की भासा में तो हम जानते हैं कि अकुसल चित्थ अजू खराब चित्थ ने कहा है कि स्खे मूल है יו हे है चित्त को कुसल और अकुसल बनाने का और यह कुसल और अकुसल बनाने के जो चित्त के कारण है एच्छे कारण है तीन अकुसल मूल हैं लोब दोस द्वेश और मोह अज्ञान यह अकुसल है लोब हो दोसो मोह हो और कुसल क्या है अलोब हो अदोसो अमोब हो तो अलोब अदोब द्वेश और अमोब यह कुसल है तो जब चित्त कुसल अकुसल मूलों से संप्रिव्प्त होगा अर्थात लोब से प्रेरित हो द्वेश से प्रेरित हो अग्यानता अग्यानता मोह सबके वो काम जब करते हैं द्वेश भी काम करता है तो मोह जुड़ा रहता है लोब भी काम करता है तो मोह जुड़ा रहता तो यह जब चित्त से संप्रिव्प्त रहते हैं तो उन्हें अ और जब तीन कुसल मूल जो हैं अलोव, अदोस और अमोह ये तीन जुड़े रहते हैं तो इनको हम कुसल मूल काते हैं इसलिए बुद्ध ने कहा है कि तीनी कुसल मूल आनी अलोवो, अदोसो, अमोहो तंग संपयुतो, वेदना खंदो, सहिया खंदो, संखार खंदो, वियान खंदो तंग समुठानं काय कंबंग, बची कंबंग, मनो कंबंग, इमे धम्मा कुसला तो जो तीन हमारे कुसल मूल है अलोव, कार्थ परित्याद, अद्वेश, मितरता, मेत्रे भाव अमोह, ग्यान तो ये जो तीन कुसल मूल जुड़े हैंगे तो हमारा जो कार्ज होगा वह कार्ज अच्छा कार्ज होगा तो चित कुसल होगा और कुसल चित से जो कार्ज हम काईक वाजसिक और मानसिक कार्ज करेंगे तंसमुठानम तो वो भी कुसल होंगे चाहे काईक कर्म करें वाजसिक कर्म करें या मनो कर्म करें तो ऐसे कुसल चित्त की एक आगरता ही समाधी है अंत के ये तीन सम्मा वायामो सम्मा सती सम्मा समाधी ये तीन समाधी है के द्वितक है और सम्मा वाचा सम्मा कमंतो सम्मा आजीवो ये तीन सील के द्वितक है और सम्मा दिठी और सम्मा संखपो और ये प्रग्या के द्वितक है तो सील समाधी प्रग्या मग्गा अनंग अठंगिकों से ठो मार्गों में अस्टांगिक मार्ग स्रेश्ट है बुद्ध ने कहा है तो इस प्रकार सील समाधि और प्रग्या बुद्ध की सिक्षाएं जो है तीन स्रेणियों में विभाजीत है सील क्या है एक सील बुद्ध ने जो यह विभाजन किया है यह सील आधार हम घर का निर्मान करने जाते हैं सिला न्यास करते हैं है तो नीव जितनी मजबूत होती रहती है उतनी उतना ही घर भी मजबूत होता है है उतना ही वह ग्रेव ही मजगूत होता है और नीव अगर कमजोर होती है तो घर भी कमजोर होगा तो तो सील जो है वह कि सदाचा सामाने अर्थ में तो उसको सदाचार करते हैं और पति ठापन लग ख़रंशी लग जो प्रतिष्ठित करता है सीतल अठेर कहा है बुद्ध ने कहा है कि सीतल अठेन वह राग अगनी को दोश अगनी को और मोह अगनी को शांत करता है उसका समन करता है सील हमारे अंदर जो राग अगनी है दोश अगनी है और मोह अगनी है यह तीनों अगनिया है यह और तीनों की ज्वाला धधकती है काम करती है तो सील जो है यह तीनों अगनियों का समन करता है इस प्रकार यह क्रम चलता है एक सिल नहीं देखिए फिर कहता है सीरठे नसीलन तो यह अगनियों को सांत करने से समन करने से कोई भी चीज में कहीं भी सितलता आती है फिर सीरठे नसीलन ताक इस रिष्टा के वियर्थ में सील करता है कप्रियों होता है स्रमाधी और देखिए सील एक परकार की नहीं है बहुत परकार की है पंच सील, अर्ष्ट सील, दस सील, आजीविका पारिसुद्धे सील, पातिवोग संबर सील तो हम कुछ नहीं ले, गिरहस्त जीवन में दो ही सील, जो है एक पंच सील पारा, तिपाता, बेरमनी, जीव हिंसा से बिरत रहें तो इससे हमारे अंदर क्या होगी जागरित महत्री भावना जागरित होगी जब जीव हत्य की हत्या से हम विरत रहेंगे तो हमारे अंदर महत्री भावना जागरित होगी वह कैसी महत्री महत्री भावना भेद रहित रास्ट रकूल जाद प्रदेश ये भेद रहित ऊंच नेच ये भेद रहित जो महत्री भावना है अपना पराय की भेद छोड़ करके वही महित्री उससे महित्री भावना प्राणियों के परती जियों के परती महित्री भावना जागती दुनी किसी दूसरे की वस्तु को बिना दिये हुए ले लेना चुरा लेना तो उसको अधिन्नादान उससे बीरत रहना अर्ठाट चोरी से बीरत रहना तिसरे कामे सुमिच्छाचार आदेरवले ब्यभिचार से बीरत रहना परिस्तरी गमन से बीरत रहना भिक्षूओं को कह दिया बुधरे और ब्रम्भचरिया वेरमणी गिरहस्तों के लिए कह दिया कामे सुमिच्छा चारा वेरमणी ये कह दिया गिरहस्तों के लिए फिर मुसावादा बेरमणी असत्य भासन से अलग रहा हूँ और सूरा मेरे मजब्पमाद ठाना बेरमणी सूरा आधी के पांच से अलग रहा हूँ ये पांच गिरहस्तों के लिए अत्यंत उपयोगी उस समय भी थे आज भी हैं और रहेंगे भी तो इस प्रकार फिर अस्तसील उपासकों के लिए दससेल भिक्षों के लिए ऐसे करके उन्हों ने और बहुत बहारा है सबसे खासियत बात है कि बुद्र ने कहीं किसी जाती बिसेश बेक्ती बिसेश के लिए कोई उपदेश तहीं दिया है समाज को दिशाक के ब्याद से छे भागों में जरूर विभाजित करके उन्होंने उसके अधिकार करतब्यों को दरसाया है कि एक गिरहस्त को अधिकार करते क्या है मैं उसके बारे में भी थोड़ी बताऊंगा तो इस तरह से उन्होंने पंचसील अस्टसील रसील सबसे आजीविका पारिसुद्धी सील जो है बुद्ध जानते देखिए सामाजिक आर्थिक धार्मिक और दार्शनिक आध्यात्मिक इस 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 आर्ज अस्ट्रांगिक मार्ग मध्यम मार्ग से तीनों चीजें नहिस्ट्रित होती है दार्शनिक भी आध्यात्मिक विकास मोरल डेवलप्मेंट आप मोरल भैलूस इंकलकेशन आप मोरल भैलूस ये सब जो चीजें हैं न है आजीविका पारिसुधि सिल ये आर्थिक है अर्थ के बहुत से सुप्त हैं संजुत्त रिकाय के जो कि एकनॉमिक से संबंधित है धन कमाना चाहिए चालिस बरस के अवस्ता तक सही तरीके से चोरी करके नहीं गूश लेकर नहीं सही तरीके से खुब मेहनत के द्वारा धन कमाना चाहिए और उस धन का उप्योग कैसे करना चाहिए चार भागों में अपने कूल आमदने को आय को सेलरी को बाट दो एक भाग शिगालो वात्सुत में यह है एक भाग तुम अपना और परिवार के भरर पोसर पर खर्च करो दूसरा भाग वविस्ते में इमर्जंसी के लिए रख दो तीसरा भाग जो उद्योग करते हो अध्यापक हैं तो किताब कापी इधर उधर लाइब रेडियेटरिंट करना वो करना अपने वेवसाय में इन्वेस्ट करो शौथा भाग दान करो अइसा नहीं कि किसी बहुत धनी आदमी को प्रामभण को दान कर दे दान करो इससे हमारे अंदर दान का बड़ा महत्व है बुद्यम में भी तो दान और परित्याक की भावना जागरिश होते हैं तो बुद्ध समय काजिविका में यह सब चीजे बताया है बुद्ध के आमदेने कीजिए 40 वरस के वस्था तक खुब कमाईए खुब धन आरजन कीजिए और उसका उप्योग कीजिए इस डंग से उप्योग कीजिए तो इस प्रकार यह सील की जो मैं चर्चा कर रहा था आजीविका पारिसुद्धी सील यही हमारी आधार सीला है हमारे चरित्र निर्मान की आधार सीला है आध्यात्निक विकास की आधार सीला है बिरा सील का हम अध्यात्म में भी आगे नहीं बढ़ सकते हैं और वह सील का पालन ही से आचारत हमारा विक्षित होगा स्रावस्ति में बुद्ध चारिका रत थे एक देवतार ने उनके सामने प्रस्ण रखा और कहा कि आप इसका उत्तर दीजिए सामने प्रस्ण रखा कि अंतो जटा वही जटा जटाए जटिता पजा तंगतंग गोतंग पुच्छा मी कोई मंग भी जटे जटनती अंतो जटा वही जटा अंतो जटा वही जटा जटाए जटिता पजा तंगतंग गोतंग पुच्छा मी कोई मंग भी जटे जटनती तो बुद्ध ने इसका उत्तर दिया कि सीले पति ठाए नरो सपईयों सीले पति ठाए नरो सपईयों चित्तंग पंयंच भावयं आतापे निपको भीखू सोई मंग भीचटए जटन्दी खहा कि अंदर भी हम तृष्णा जाल से जखड़े हुए हैं अंदर से और बाहर से भी घिरे हुए हैं हे गोतम मैं आपसे पुछता हूँ कि इस तृष्णा रुपी जाल को कौन काट सकता है तो बुद्ध करते हैं कि सीले पति ठाए नरो सपईयों चित्तंग पंयंच भावयं आतापी निपको भीखू कोई मंग भीचटए जटए तो सील में प्रतिष्ठित होकर सीले पति ठाए नरो सपईयों चित्तंग पंयंच भावयं शमाधी भावना करते हुए चित्त की जो सुधी करता है प्रग्या का साक्षात्कार करता है किया है वही इस जटा रुपी जाल को काट सकता है तो इस प्रकार बुद्ध ने उपदेश दिया और जब बुद्धो गोस हमारे बड़े पाच्वी सदी के कमेंटेटर थे समय बीट गया है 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 मुझे तो भी लगा कि अभी टाइम नहीं लिता है अच्छा मैं अब इसको लास्टी करूंगा तो इस तरह से उन्होंने उसका उत्तर दिया इसलिए समाधी आवस्यक है समाधी दो प्रकार की होती है बहुत संचिप में कहूंगा एक रूप समाधी एक रूप समाधी कहते हैं जो हमारे सामने हम किसी रूप आलंबन पर रूप विशय पर जाहे वह त्रिभुझाकार हो सत्रिभुझाकार हो बुद्ध की मुर्ति हो हनवान की मुर्ति हो जीव की मुर्ति हो या किसी रंगीन कोई हरा बॉल हो तो यह किसी रूप आलंबन पर जब चित्यकाग्र होता है तो उसको रूप आलंबन तो उस ध्यान को हम रूप ध्यान करते हैं उस प्रक्रिया जब शुरू होती है ऐसे शुरू नहीं होती है यह बहुत विशाल विशय है उसके जब शुरू करता है साधक तो उसके अंदर एक भावना जागरित होती है और वह काम चंद व्यापाद थेनवीद उधाचा को कुच्चा यह काम निवरन जो धर्म है जो उसके ध्यान की एकागरता के बाधक तत् है वो उसको डिस्टर्व करने लगते हैं वह क्रमसाह अभ्यास छोड़ता नहीं अभ्यास के द्वारा इनका समन कर देता है और ध्यानांगों का ध्यान के सहायक अंगों का उद्य होता है वह भी पांच है वितर्क विचार प्रिति सुखवे कागरता तो वे इस तरह से रू रूप ध्यान करते हुए जिस जो चित रूप ध्यान रूप आलंबन पर एकागर होता है उसको रूप आवचर चित करते हैं और फिर साधक जयकता है जैसे जैसे पंचम अवस्था में रूप ध्यान की पहुंच गया कागेश्य निरवान संभव नहीं वह अब अब जिसके सामने रूप नहीं है अरूप आलंबन पर ध्याने कागर करता है और अरूप आलंबन में क्या है आकासा और वियान आकास का मतलब क्या यह आकास उपर इसकाई नहीं इस पेस पर फिर अपने चित पर ही वियाना नहीं चाहिए अग उसके सुक्षमत तो पर फिर उसके सामने से आलंबन खतम होता है तो इस तरह से वह उसका अभ्यास करते हुए लास्ट में उसके भी अरूप ध्यान के लास्टे स्टेर में जाता है तो उसका वह देखता है कि इससे भ अंदर कितने अभी अकुसल्टत्व बिद्यमान है और उनका प्रहांड करना चाहता है प्रहांड हे निर्वान को कालाब करता है वह निर्वान कालाब करता है वह कहां या आता है निर्वान कोई जगह नहीं कि जो हम लोग कहते हैं कि यह ब्रह्म भकास्वरूप है जैसे सारी नदियां जाकर एक समुद्र में मिल जाती हैं और अपना नामनिसान खो देती हैं कि कहां से कहां का जलाया है कहां से कहां का वैसे ही इसका कर्म ले गया उसके संसकार समात्त हो गए उसके फल समात्त हो गए वह अच्छे फल संसकार जब समात्त हो तो तो निर्वान की थोड़ा मारते हैं तो उससे चिंगारी निकलती है वह चिंगारी कहां गई उपर हम नहीं पता सकते हैं उसी प्रकार वह साधक जो सील में प्रतिष्ठित होकर शाधना करते हुए प्रग्या का साक्षात किया और अनित्य अनात्म का बोध करके वह निर्वान का लाव किया वह कहां गया हम नहीं कह सकते हैं यथे आपो पठवी तेजो बायो नगादती जहां न पृतिवी है न जल है न अगनी है न बायू है न सुर्ज है न चंद्रमा है तो भी वहां अंधकार नहीं है नमो तत्थ नमो नत्ति तो वहां तो भी अंधकार नहीं है चलिए भवतु सब्ब मंगलंग रखंतु सब्ब देवता